पुलिस विवाग में भरती होने के लिए परिक्षा पास करते तो आपने देखा होगा लेकिन पुलिस में रहते हुए अपने करते हुए आपने करते हुए को सही ढंक से निभाने के लिए बरदी में परिक्षा देते हुए पुलिस कर्मियों को पहली बार देख रहे पुलिस अधिकारियों की क्लास लगी। दरसल उनकी इस क्लास का मकसद यह जानना था कि पुलिस अधिकारियों को यह पता है कि नहीं उन्हें महिला और नावालिक बच्चों के मामले में किस तरह कारवाई करनी है। क्या कानून है इसकी जानकारी पुलिस अधिकारियों को होना बहुत जरूरी है। इसलिए लगातार पुलिस अधिकारियों के ट्रेनिंग और प्रसिक्षन होते रहते हैं। इसलिए जरूरत महसूस हुई कि क्या पुलिस अधिकारियों को सही जानकारी है या नहीं इसके तो कि एक एक से महिला संब्न्दी अप्रादों एक, बहूत ही महथपूर्ड हो और बहुत ही संवेदाशील होते हैं और महीलाओं और बच्चों के खिलाब को एक अपरध होता है, तो उसमें वो ठाने पर जब आते हैं तो उनके साथ क्या ऐसा वैवार होते हैं, पुलिस के इस परिक्षा में जिले के सभी ASI, ASI, TI स्थर के अधिकारियों ने भाग लिया। खंडवा हरसूद मूंदी के पुलिस अधिकारियों ने यहाँ परिक्षा दी। इस परिक्षा में उतकर्स अंग लाने वाले अधिकारियों को पुरुसकत भी किया जाएगा। पुलिस अधिकारियों को महिला और बच्चों पर हो रहे, शोशन और अपरादों को रोकने की जिम्मेदारी है, वह उसे कितना अच्छे से निभा रहे हैं। या परिक्षा पुलिस विवाग की अंतरिम परिक्षा होती है, इसके रिजल्ट के आधार पर पुलिस अधिकारियों को अपने कर्तववयों के लिए तयार किया जाता है। परिक्षा में एक्जामर के तोर पर खंडवा एडिसनल एसपी, सीमा अलावा, सीएसपी ललित गठरे, डीएसपी, दीपा मंडवे, एसडीोपी और वरिश अधिकारी मोजूद थे। तेजन्यूसरीपोर्ट